सब्जी से कई गुना बेहतर टेस्ट है इसका। इसके अंदर जो मसाला होता है ना, वो गजब होता है भाई, बड़ा टेस्टी। आप एक बार खाएँगे ना, बार बार आप सब्जी खाना भूल जाएँगे परवल का, आप यही खाएँगे बार बार हमेशा। जब भी आप मार्केट से परवल खरीदें, इसे बनाने के लिए थोड़ा बड़ा साइज का खरीदें ताकि उसमें मसाला ज़्यादा आए। और एक बात और, परवल खरीदते समय साइज तो बड़ा हो ही, साथ ही आप इस बात का भी ध्यान रखें कि परवल के अंदर जो बीज हो ना, वो बिल्कुल सख्त हो, मुलायम नहीं, यानी जो पका हुआ टाइप का, पीला टाइप का तोड़ने से निकले वो वाला परवल। अब यहाँ पे देखिए, वैसे तो बहुत सारे परवल है, लेकिन हम यहाँ पे आठ दस पीस बनाएंगे। सबसे पहले आपको क्या करना है, परवल, प्याज, धनी धनिया पत्ती और परवल को इस तरह से काटना है। जो काटना उसे हमने यहाँ पे प्लेट पे रख लिया है। अब इसको हल्का सा देखिए बीच से आपको ऐसे काटना है। इसके बाद चम्मच की सहायता से ही आप ये काम कर सकते हैं जो आप आगे देखने वाले हैं। इसके अंदर जितना भी मटेरियल है ना, इसके अंदर जो इसका बीज है, इसका अंदर जो कुछ भी है, सब इस तरह से चम्मच से आप निकालेंगे, आसानी से निकल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। और एक बात का और पर अगर आप ध्यान देना तो और आसानी से निकलेगा कि परवल को जब आप बनाने जाएं तो बनाने से पहले थोड़ा अगर धूप में रख लें तो और ये मुलायम हो जाता है। अब यहाँ पे पानी और पानी में नमक हमने यहाँ पे सब निकाल लिया और इसको पानी में थोड़ा देर के लिए धीमी आंच पे उबालेंगे। और उबालने के लिए नमक हमने ऐड कर दिया। यहाँ पे देखिए, अब यहाँ पे इसे हम थोड़ी देर के लिए ढक देंगे। अब ये लगभग रेडी होने ही वाला है, लगता है हो गया है, हो गया है। चलिए यहाँ पे ये भी उबल कर तैयार हो चुका है। अब इसको आपको बारीक काट लेना है और यहाँ पे देखिए उबल चुका है। और इसे पानी से निकाल कर बाहर पहले ही रख लेंगे हम, ताकि इसमें जो पानी है ना वो बाहर निकल जाए। इस तरह से खड़ा करके आप रखेंगे, पानी बाहर निकल जाएगा, आसानी से निकलेगा। अब एक एक परवल को इस तरह से आप खड़ा कर लें ताकि पानी निकल जाए। इसमें पानी भर जाता है, ये देखिए। इसके बाद क्या करना है, इसको आगे फॉलो करते रहिए। अब देखिए इस तरह से रख लेना। अब यहाँ पे मसाला आपको जो चाहिए वो देखिए, लहसुन, और ये लहसुन आ गया, काली मिर्च, जीरा और ये दालचीनी के साथ थोड़ा सा ही जीरा वगैरह है और लाल मिर्च और ये हल्दी। इसको सिलवट पे पीसा जाएगा ताकि सिलवट पे जो मसाला पीसा जाता है ना, उसका स्वाद कुछ अलग होता है। अब यहाँ पे कढ़ाई गरम है, इसमें सरसों का तेल, ताकि जो परवल हमने उबाल कर रखा है उसे फ्राई किया जाए। फ्राई करने में ही तो उसका टेस्ट बढ़ेगा। तो जैसे ही तेल गरम होगा, इसमें वो परवल जो हमने उबाल कर रखा है उसको किया जाएगा फ्राई। तो तेल गरम हो चुका है और इसके बाद ये फ्राई करने के लिए डाला जा रहा है परवल। इसको आप मध्यम मीडियम आंच पे पकाते रहें। गैस, अगर आपके पास गैस है, मेरे पास तो देख रहे हैं आप, चूल्हा है लकड़ी वाला, गांव में भी यही चलता है क्योंकि घर का लकड़ी तो यही चलता है, अच्छा लगता है, इसका टेस्ट भी अच्छा होता है, ऐसा माना जाता है। गांव के लोग मानते हैं कि गैस से अच्छा चूल्हा ही होता है। तो यहाँ पे देखिए अब ये फ्राई हो चुका है और जब भी आप फ्राई करेंगे ना तो कितना भी शुद्ध तेल आप डालें, तेल थोड़ा काला पड़ ही जाता है। अब यहाँ पे जीरा डालने के बाद सब कुछ एक साथ ऐड करके इसको आपको भूंजना है। थोड़ा जब ये भूंजा जाए, कलर चेंज हो जाए, तब इसमें मसाला डालें, डाला जाएगा जो कि सिलवट पे पिसा गया था, नमक ऐड कर लिया गया है और इसके बाद कढ़ाई में इसे डाला जाएगा। ये देखिए आ गया। अब इसको इतना भूंजना है कि ये सटने लगे कढ़ाई में और इसका महक दूर तक जाएगा। बहुत अच्छा, बहुत ही स्वादिष्ट, यही तो टेस्ट है इसका। सबसे मेन आज के इस रेसिपी का सबसे मेन पॉइंट यही है। अब यहाँ पे देखिए लगभग हो चुका है और इसके बाद आगे का जो प्रोसेस है, अब यहाँ पे देखिए धनिया पत्ती, तो धनिया पत्ती के बिना तो काम ही नहीं चलता है, तो धनिया पत्ती ऐड हो चुका है। अब क्या करना है, जो परवल हमने फ्राई करके रखा था, उबालने के बाद जो फ्राई करके रखा था, उसके अंदर ये मसाला डाला जाएगा और थोड़ा ठंडा हो जाए इसलिए इसे इस तरह से हिलाया चलाया जा रहा है। थोड़ा ठंडा हो जाए तो ये देखिए आ चुका है। अब ये नीचे थोड़ा ठंडा हो जाए अब ये परवल के अंदर इसको ठूंस ठूंस के भरा जाएगा, बिल्कुल ठूंस ठूंस के भरा जाएगा ताकि खाने वाले को भरपूर इसका मसाला मिले। और हम आपको बताएँ कि ये मसाला में ही सबसे मेन टेस्ट है इसका। तो इस तरह से आप पकड़ लें परवल को और इसके बाद इसमें ठूंस ठूंस कर मसाला चम्मच की सहायता से आपको भर लेना है। अभी अगर टूटता फूटता भी है तो दिक्कत नहीं है, अब सब कुछ रेडी हो चुका है। या देखिए, और इस तरह से आप भर कर प्लेट में रख लें। मसाला तो बिल्कुल ठूंस ठूंस के भरा जाएगा। ये तैयार है। अब इसको आप रोटी के साथ खाइए, दाल चावल के साथ खाइए, जैसे खाना है खाइए, बहुत मज़ा आएगा, बहुत ही स्वादिष्ट। एक बार ज़रूर आप परवल का भरवा बनाइए और खाइए।